परम सम्माननीय आदरणीय श्री Ashok Bajpeyi जी, हमारी सहयोगिनी डॉक्टर इजाबेल वाज जी, दूसरी सहयोगिनी डॉक्टर अनुराधा बागले जी, हमारे गोवा के साहित्य, कला, संगीत प्रेमीगण तथा प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको विदित है कि गोवा विश्वविद्यालय में विभिन्न पीठों की स्थापना हुई है। पीठों का मतलब चेयर से है और उसी के अंतर्गत कविवर बाकी बाब बोरकर चेयर्स की स्थापना गोवा सरकार के द्वारा विश्वविद्यालय में हुई है और हम सब उसी के अंतर्गत आदरणीय वाजपेयी जी का व्याख्यान सुनने के लिए यहाँ पर उपस्थित हुए हैं। मित्रों, हम सभी जानते हैं कि गोवा में बाकी बाब बोरकर जी एक सुविख्यात मराठी और कोंकणी के रचनाकार, साहित्यकार, मूलतः कवि थे। और मैं अपना धन्यवाद समझ, अहोभाग्य समझूंगा कि बाकी बाब बोरकर जी से मुझे भी बातचीत करने का सुअवसर प्राप्त हुआ था। दरअसल यहाँ पर एक संस्था प्रयास, जिसको कि हम लोग चला रहे हैं, हिंदी की संस्था है, और उसी का उद्घाटन करने के लिए बाकी बाब बोरकर जी पधारे हुए थे। ये करीब ये बात है उन्नीस सौ चौरासी की है। मैं आप सभी का इस सभागार में हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। साहित्य, कला, संगीत विहीन है साक्षात पशु पुक्ष विषाणहीन है। मित्रों, संस्कृत में बहुत सारी सुभाषतानी बातें कही गई हैं कि मनुष्य के लिए साहित्य का जानना, कला का जानना और संगीत का जानना ये बहुत ज़रूरी है, अनिवार्य है। अगर हम इससे अनभिज्ञ हैं, हम नहीं जानते हैं, तो मुझे क्षमा कीजिएगा, <laughs> उसके लिए संस्कृत में कहा गया है बिना पूंछ का जानवर। तो क्योंकि <laughs> साहित्य जो कि संस्कृत में बात कही गई है, <laughs> मैं उसी बात की पुनरावृत्ति यहाँ पर कर रहा हूँ। और सौभाग्य से, संयोग से हमारे बीच वाजपेयी जी साहित्य, कला और संगीत इन तीनों के मर्मज्ञ विद्वान हैं। कल हम लोगों की बात, आपका व्याख्यान चल रहा था अज्ञेय जी पर। हिंदी में एक शब्द है मित्रों, बहुमुखी प्रतिभा के धनी या बहुआयामी प्रतिभा के धनी। अज्ञेय जी बहुआयामी प्रतिभा के धनी थे, लेकिन मैंने जब कल वाजपेयी जी का जीवन और कार्यवृत्त देख, देखा, हमने उसको जो एक पलटा हमने, तो देखा कि वाजपेयी जी का भी जो व्यक्तित्व है वह बहुमुखी और बहुआयामी है। उनमें से जो कुछ मुझे मिला और मैं आपके सामने रख रहा हूँ। वाजपेयी जी एक कवि हैं, आलोचक हैं, संपादक हैं, संस्कृत कर्मी हैं, सिविल, भूतपूर्व सिविल सेवक भी रह चुके हैं, प्रशासक हैं, व्याख्याता, अनुवादक, संस्थापक, फ़िल्म फ़िल्म निर्माण में सहायक, आयोजक, विभिन्न पुरस्कारों से पुरस्कृत, सम्माननीय देश और विदेश की यात्रा करने वाले। अब अगर मैं एक एक पर अपनी बात उसको विस्तार से यहाँ पर कहूँगा तो शायद एक पंद्रह आधे घंटे हमारे ही व्याख्यान में चला जाएगा तो शायद वाजपेयी जी नहीं बोल पाएंगे। वाजपेयी जी की आ, एक <laughs> ऐसे ख्यातनाम स्वनाम धन्य व्यक्ति हैं जिनको देश में बल्कि हिंदी साहित्य में सभी लोग हम सभी जानते हैं। और ये हमारे गोवा विश्वविद्यालय का एक सौभाग्य है कि हम पहली बार आपको यहाँ पर आमंत्रित कर चुके। मित्रों, वाजपेयी जी की करीब अड़तीस पुस्तकें प्रकाशित हैं, जो कि मूलतः कविता, मूलतः कवि हैं, कवि और आलोचना की पुस्तकें, इसी प्रकार से संपादित पुस्तकें और आठ जो मतलब कविता संग्रहों का इनके बंगला में, फ्रेंच में, गुजराती में, मराठी में, अन्य भारतीय भाषाओं में, विदेशी भाषाओं में जिसका अनुवाद हो चुका है। समास, बहुवचन और कुछ इंग्लिश की पत्रिका, इस प्रकार से करीब आठ पत्रिकाओं के आप संपादक रह चुके हैं। इसके अलावा करीब आठ ही, आठ जो है वाजपेयी जी के लिए बड़ा शुभ सूचक है, आठ पुरस्कारों से आपको सम्मानित किया जा चुका है। और <laughs> इस प्रकार से मैंने बताया कि हमारे पास बहुत सारे संस्थाओं के निर्माता और ये कह सकता हूँ कि छोटे मतलब बहुत ही संक्षिप्त में कह सकता हूँ कि वाजपेयी जी अपने आप में एक संस्था हैं और जिन्होंने भारत भवन जैसे एक बहुत ही ख्यातनाम संस्था का जिन्होंने जिसकी संस्थापना, स्थापना की और साथ ही साहित्य अकादमी के पुरस्कार से सम्मानित, दयावती मोदी पुरस्कार से सम्मानित, कबीर पुरस्कार से सम्मानित, इस प्रकार से विभिन्न पुरस्कारों से आपको नवाजा गया है। तो इस प्रकार से मैंने कहा कि बहुत सारा हमारे पास यहाँ पर विवरण उल्लेख यहाँ पर है। मैं सबका उल्लेख न करते हुए मैं एक बार पुनः आदरणीय वाजपेयी जी का, हमारे गोवा के यहाँ पर पधारे हुए बहुत ही चर्चित कहानीकार, कवि, उपन्यासकार, नाटककार और कला मंच से या गोवा कला अकादमी से जुड़े हुए बहुत सारी हस्तियाँ यहाँ पर मौजूद हैं। मैं आप सभी लोगों का एक बार पुनः हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ और अभिवादन करता हूँ। और इसी के साथ वाजपेयी जी से निवेदन करता हूँ कि कृपया अपना व्याख्यान शुरू करें।
मित्रों, मैं थोड़े अचरज में हूँ। यहाँ कई दिनों से बकबक कर रहा हूँ और उसके बावजूद कुछ लोग अभी भी आते जाते हैं और रोज़ ही आ रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि उनमें ज़रूर कोई बुनियादी ख़राबी होगी। मुझमें तो खैर है ही कि मैं बकबक कर रहा हूँ, पर उनमें भी होगी कि वो इतनी बकबक को सहन कर रहे हैं। तो अब खैर आप सहन कर रहे हैं तो आप जानिए, ये तो आपका चुनाव है। मैं हिंदी का वैध विद्यार्थी नहीं हूँ। मैंने हिंदी नवीं कक्षा के बाद पढ़ी नहीं, मतलब न तो मैट्रिक के स्तर पर पढ़ी, तब मैंने संस्कृत पढ़ी, अंग्रेज़ी पढ़ी, फिर बाद में बीए जब किया तो संस्कृत। अब मैं जितना फसड्डी दिखता हूँ पढ़ने लिखने में, इतना फिसड्डी था नहीं। अम, तो खैर, लेकिन मैंने हिंदी नहीं पढ़ी। तो न पढ़ने के कारण मैंने हिंदी को कुछ ज़्यादा ध्यान से पढ़ा और उसके दौरान मुझे ये समझ में आया अपनी बुद्धि से कि असल में हमने हिंदी में जो पढ़ाया जाता है कि पहले भक्ति काल था, फिर वीर गाथा काल था, फिर उसके पहले वीर गाथा काल था, फिर भक्ति काल था, फिर रीति काल था, फिर इत्यादि इत्यादि। और इस तरह से पढ़ाया जाता है कि आधुनिक काल, फिर यानी आधुनिकता हिंदी में बीसवीं शताब्दी में आई। ज़्यादातर भाषाओं में यही माना जाता है कि आधुनिकता जो है, जब हमारा पश्चिम से कुछ साक्षात्कार, मुठभेड़, संवाद इत्यादि हुआ, तब हमारे यहाँ आधुनिकता नाम की देवी ने पदार्पण किया। तो मेरी धारणा कुछ इससे अलग है। वो धारणा ये है कि असल में हमारी ज़्यादातर भारतीय भाषाएँ शुरू से ही आधुनिक हैं, क्योंकि अव्वल तो उनका जन्म ही, ज़्यादातर का जन्म लगभग एक हज़ार साल पुराना है, तो उनमें पहले की जो शास्त्रीय परंपराएँ थीं उनसे एक तरह का असंतोष, उनसे एक तरह की, इसको अंग्रेजी में कहते हैं some kind of a discomfort, इससे वो भाषाएँ पैदा हुई थी। इसलिए उनका जन्म ही आधुनिक है, वो प्राचीनता का बोझ उन पर शुरू से ही नहीं है। कम से कम हिंदी में मेरे हिसाब से आधुनिकता के चार बड़े मुकाम हैं उत्तर भारत में।
एक कबीर जिनके बारे में बा, मैं बात करूँगा, बल्कि उससे पहले अमीर खुसरो। अमीर खुसरो एक अद्भुत प्रतिभा थे, कवि भी थे, हिंदी में भी लिखा, संस्कृत में भी लिखा, फारसी में भी लिखा, कहते हैं सितार उन्होंने बनाया, ख्याल गायकी और में उनका योगदान था, तबला उन्होंने बनाया, कहते हैं कि उन्होंने पखावज को तोड़ के तबला बना दिया इत्यादि। तो जिसको हमारे अंग्रेज़ी में रेनेसां पर्सनालिटी कहते हैं, लियोनार्डो दा विंची वगैरह के बारे में जो कहा जाता है, वो हमारे अमीर खुसरो थे। दूसरी आधुनिकता का मुकाम है कबीर, तीसरा मुकाम है तुलसीदास और चौथा मुकाम है गालिब। इसमें जो ध्यान देने की बात है वो ये है कि ये चारों अपनी शर्तों पर अपनी भारतीयता में आधुनिक हैं, इनको पश्चिम की कोई ज़रूरत नहीं थी आधुनिक होने के लिए। ये खुले दिमाग के लोग थे, इनको सब दुनिया जहान में सैर सपाटा करते थे, कबीर तो कम से कम करते ही थे, और अमीर खुसरो तो आए ही ईरान से थे संभवतः। लेकिन इनके लिए जो विलायती पश्चिम है उसका इंतज़ार करना ज़रूरी नहीं था। और दरअसल भारतीय साहित्य में और हिंदी साहित्य के संदर्भ में कहें तो और भी आधुनिकता की दो धाराएँ हैं। एक धारा वो जो जिसका वर्चस्व है इस समय, वो है पश्चिम से प्रेरित आधुनिकता, और दूसरी आधुनिकता जो है वो एक तरह की देसी आधुनिकता, उसके लिए पश्चिम का कोई विशेष महत्व नहीं है। 19वीं सदी तक ये सारी आधुनिकता लगभग देसी आधुनिकता ही थी, लेकिन 20वीं शताब्दी से ये फांक पैदा हुई। सो मसलन हमारे बहुत सारे जो बड़े लेखक या कवि हैं, प्रेमचंद और निराला और अज्ञेय और मुक्तिबोध और शमशेर, इनके लिए पश्चिम का संदर्भ अनिवार्य है। लेकिन ऐसे लोग भी हैं जिनके लिए पश्चिम का संदर्भ अनिवार्य नहीं है, जैसे फणीश्वरनाथ रेणु, हजारी प्रसाद द्विवेदी, ऐसे और नाम भी लिए जा सकते हैं, नागार्जुन, जिनके लिए पश्चिम का संदर्भ अनिवार्य नहीं। तो हमारे यहाँ असल में दो आधुनिकताओं का द्वंद्व भी है।
अब चूंकि मैं हिंदी का वैध विद्यार्थी नहीं हूं, इसलिए मैंने सोचा कि अपने पुरखों को कुछ टटोलना चाहिए कि ससरे क्या कर रहे थे और क्यों कर रहे थे। तो मैंने दो चुने, एक कबीर और दूसरा गालिब। इस चुनाव के पीछे कोई विशेष तर्क नहीं है, मेरी ही सुरुचि या कुरुचि का ये परिणाम है। और मैं अपने से ये सवाल कर रहा हूं कि मुझे ये दो कवि, एक पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी का, एक उन्नीसवीं शताब्दी का, ये मुझे समकालीन क्यों लगते हैं? एक, और दूसरा ये कि जब मुझे वो समकालीन लगते हैं तो आज मुझसे क्या कहते हैं, उन्होंने अपने समय में क्या किया, क्या कहा, उनकी ऐतिहासिक परिस्थितियां इत्यादि क्या थी, इससे मुझे कोई मतलब नहीं। आप में से कुछ ने संभवतः, हम लोग जब अंग्रेज़ी साहित्य पढ़ते थे 1960 में, तो एक पुस्तक आई थी जो बड़ी प्रसिद्ध हुई थी, जो एक पोलिश नाटककार की थी, जिसका नाम था शेक्सपियर अवर कंटेम्प्ररी। उसने शेक्सपियर के जो हिस्टोरिकल प्लेज हैं, रिचर्ड सेकंड, रिचर्ड थर्ड वगैरह वगैरह, इनको लेकर ये सिद्ध किया था कि ये असल में पॉलिटिकल पावर की स्टडीज़ हैं, फासिज्म की और उस समय जो वगैरह वगैरह। तो मैं इस सवाल का जवाब, यानी ये एक जो मैं कहने जा रहा हूं वो एक विद इन कोट्स और कोष्टक में एक प्रश्न चिन्ह, एक आधुनिक कवि की दो प्राचीनों से बातचीत है। वो प्राचीन हैं कबीर और गालिब, और मैं। अब दोनों में जाहिर है कि कोई, मैंने आधुनिकता के जो चार मुकाम बताए उनमें दो मुकाम तो जिनको कहें संग्रथन के हैं, अमीर खुसरो और तुलसीदास, और दो मुकाम दरारों के हैं, फांक पड़ रही है, परंपरा में भी फांक पड़ रही है और कविता में भी फांक पड़ रही है। तो ये मेरी दिलचस्पी इस फांक में है जिसके दो कवि हैं, कबीर और गालिब। अब वैसे देखा जाए तो दोनों में बहुत अंतर है। कबीर गहरी आस्था के कवि और गालिब घोर अनास्था के कवि हैं। कबीर के यहाँ आशा के चुकने का कोई कारण नहीं है, गालिब के यहाँ उम्मीद की कोई जगह ही नहीं है।
तो बिल्कुल दो अलग छोर हैं ये। अब देखिए, इनके बीच में एक तो सदियों की दूरी है। कबीर को तो खैर ये पता नहीं हो सकता था कि गालिब होने वाले हैं, लेकिन गालिब को तो पता हो सकता था कि वो एक कबीर हुआ है, लेकिन इसका कोई प्रमाण नहीं है कि उनको रत्ती भर भी इसका एहसास था कि अगले ज़माने में, उनको इसका एहसास तो था कि अगले ज़माने में कोई मीर भी था, लेकिन इसका कोई एहसास नहीं था कि अगले ज़माने में कोई कबीर भी था। दरअसल गालिब उर्दू में अपने को बड़ा कवि मनवाने के में कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं रखते थे। उनकी उर्दू कविता का लगभग साठ प्रतिशत तब लिखा गया जब उनकी उम्र बीस बरस की भी नहीं हुई थी। और जो बहुत प्रसिद्ध गज़लें हैं उनकी, वो सब उनके बहुत कच्ची जवानी के दिनों में लिखी गई। उनकी असली आकांक्षा फारसी में महान कवि माने जाने की थी। और नवीं उन्नीसवीं शताब्दी में हिंदी उर्दू शब्द ही नहीं चले थे, वो हिंदवी ही कहलाती थी। गालिब उर्दू में नहीं लिखते थे, हिंदवी में लिखते थे। कबीर ने लिखा नहीं, उनकी कविता तो बानी कहलाती है। वो तो बोलते थे और कोई शायद याद कर लेता होगा या, और पहले तो ये माना जाता था कि कबीर की कविताओं का पहला संचयन या संकलन गुरु ग्रंथ साहब में हुआ। फिर बाद में कुछ और लोगों ने खोज पड़ताल की तो पता चला कि बीकानेर और राजस्थान के कुछ रजवाड़ों में कुछ पांडुलिपियाँ उससे थोड़ा पहले की मिली हैं। लेकिन कबीर ने खुद लिखा नहीं है, वो बानी है। लिखत कबीर पढ़ो भाई साधो नहीं है, कहत कबीर सुनो भाई साधो। और गालिब के यहाँ बाकायदा लिखा हुआ है, कोई बानी आनी नहीं है, उसमें बोलने का लहजा है, अदा है, वो सब है, लेकिन बानी नहीं। तो एक बुनियादी अंतर ये भी है। फिर कबीर की मृत्यु के लगभग सौ बरस बाद पहली पांडुलिपि मिली है, या उतने ही बरस बाद। गालिब तो उनके जीवन काल में ही उनका दीवान छप गया था।
कबीर सनातन धर्म की राजधानी बनारस में रहते थे, जुलाहा थे। और हालाँकि इस बात पर कुछ थोड़ा बहुत विवाद है, लेकिन कुल मिलाकर जो साक्ष्य है वो यही कहता है कि वो मुसलमान जुलाहे थे। नाम भी कबीर मुसलमान ही का ही होता है। हालाँकि मेरे बेटे का नाम भी कबीर है, तो वो तो कान्यकुब्ज ब्राह्मण का बेटा है, लेकिन फिर भी मैंने उसका नाम कबीर रखा हुआ है। तो बहरहाल वो तो थे वहाँ की राजधानी में और ये थे मुगलों की राजधानी में। कबीर का सत्ता से कुछ रत्ती भर संबंध नहीं था। कबीर किसी राज दरबार में कभी गए हों, उनको बुलाया गया हो तो का पता नहीं है, लेकिन कबीर का कोई संबंध राजसत्ता से नहीं था, जबकि गालिब का राजसत्ता से संबंध था। वो बहादुर शाह जफ़र के दरबार में थे और बहुत गालिब को सत्ता के प्रति बड़ा मोह था। उनको एक लोहारू के किसी नवाब ने एक कोई पेंशन दी थी जो अंग्रेज़ों ने उसको काट दिया था, तो उसको बहाल कराने के चक्कर में वो ज़िंदगी भर लगे रहे, बहाल हुई नहीं, लेकिन वो कलकत्ते तक गए उसकी वकालत करने, और कलकत्ते जाते हुए बनारस से निकले। और बनारस पर उन्होंने एक बहुत खूबसूरत कविता लिखी है, लेकिन कबीर का उनको पता नहीं था। आधुनिकता के बारे में ये जो बहुत बड़ा एक भ्रम है कि वो बड़ी जानकार होती है, ये एक उदाहरण है कि बिना जाने भी आधुनिकता होती है। या आप नहीं जानते हैं कि कोई और भी आधुनिक हुआ है, फिर भी आप आधुनिक हो सकते हैं। कबीर ने कई बोलियों में लिखा है, भोजपुरी में लिखा है और राजस्थानी में भी कुछ मिलता है, कुछ पंजाबी में भी मिलता है, अवधी में भी मिलता है। गालिब ने बिल्कुल खालिस उर्दू या खालिस फारसी में लिखा है। गालिब के यहाँ कोई भाषा का ये नहीं है किसी तरह का। अब अगर आप उत्तर भारत का सांस्कृतिक परिदृश्य देखें तो उत्तर भारत दो कवियों का उपनिवेश है, तुलसीदास और कबीर। साधारण से साधारण लोग, जिनको जो निरक्षर भी होंगे, सबसे अधिक निरक्षर तो उत्तर भारत में ही है, और उत्तर भारत से जो चले जाते हैं कहीं और, उनकी निरक्षरता में कमी नहीं होती, सिर्फ इसलिए कि वो वहाँ पहुँच गए।
तो ये जो निरक्षर लोग हैं, लेकिन वो फिर भी सांस्कृतिक रूप से साक्षर हैं। तो दो कवियों के कारण हैं, तुलसीदास और कबीर। वो तुलसीदास की चौपाइयों का इस्तेमाल करते हैं जीवन यापन में, कुछ किसी को कहना हो, किसी को सिखावन देना हो, कुछ करना हो, कोई नृप होए कमे हमें कहानी वगैरह वगैरह, इस तरह की बहुत सारी उक्तियाँ जो हैं तुलसीदास या कबीर की, ये पूरे उत्तर भारत में छाई हुई। इस अर्थ में गालिब लोकप्रिय कवि नहीं है, इस अर्थ में तुलसीदास या कबीर लोकप्रिय कवि हैं। फिर कबीर के बारे में एक और उलझन ये है कि वो कविता में भी मौजूद हैं और धर्म में भी मौजूद हैं। असल में कबीर के नाम से एक धर्म ही चल गया। और अभी एक सर्वे से पता चला कि उनके जो कबीर पंथी तरह तरह के हैं, कबीर मठ भी तरह तरह के हैं, और सब एक दूसरे का खून के प्यासे हैं। वो कहता है कि नहीं, कबीर तो उतरे थे आकाश से एक ज्योति वगैरह, जैसे कहानियाँ होती हैं तमाम मसीहाओं की कि वो तो कि वो कहीं से उतरे थे और ये ऐसा हुआ था। तो ये जो इस तरह की कथा कबीर पर भी थोप दी गई है। और उनके जो मठ हैं वो आपस में बिल्कुल गलाकाट स्पर्धा है उनमें। किसी और कवि को ये सम्मान नहीं मिला हुआ है। मतलब हमारे नाम पे हम ही किसी का गला काटें तो और बात है, लेकिन हमारे नाम पे कौन गला काटेगा? तो हम तो खैर बहुत ही छुटभैये कवि हैं, लेकिन जो बड़े कवि हैं, निराला, गे वगैरह, इनके नाम पर भी कोई धर्म वर्म नहीं चलता, तुलसीदास के नाम पर भी नहीं चलता, लेकिन कबीर के नाम पर एक नया धर्म। हालाँकि कबीर ने कभी भी ऐसे धर्म की स्थापना करने का न तो उद्यम किया, न कोई उपक्रम किया, न कभी कोई ऐसा इशारा किया। लेकिन अब है कबीर भारत की जो केंद्रीय परंपरा थी, यानी जो हिंदू, बौद्ध, जैन परंपरा थी, और बाद में नाथ सिद्धों इत्यादि से जो भी संशोधित परिवर्धित हुई, उसके कवि हैं। लेकिन गालिब दूसरी परंपरा के कवि। गालिब जो फारसी अरबी की परंपरा है और उर्दू का हिंदी मतलब भारतीय भाषाई भूगोल में जो महत्व है कि उसने इस दूसरी परंपरा को भारत में आयत्त किया। अगर उर्दू ना होती तो हमारे पास अरबी फारसी के, और अब तो सब भाषाओं में बहुत शब्द हैं, मराठी में हैं और कोंकणी में भी होंगे, और और जो भाषाएँ हैं, रैयत वो कर्नाटक में चलता है जो कि शुद्ध अरबी का शब्द है, ऐसे बहुत सारे शब्द हैं।
गालिब का भी कोई धर्म नहीं है, बल्कि गालिब तो धर्म विरुद्ध थे। कहने को तो कबीर भी धर्म विरुद्ध थे, यानी धर्म के कर्मकांड के तो सम, बहुत बड़े विरोधी थे, लेकिन उनके यहाँ फिर भी कुछ धार्मिक आस्था बची हुई है, काफ़ी बची हुई है। गालिब के यहाँ बिल्कुल नहीं। वो स्वर्ग पर भी संदेह करते हैं, खुदा पर तो करते ही हैं, और ये जो जन्नत वगैरह पे भी करते हैं। और कबीर तो संत बैरागी थे, हालाँकि कहा जाता है कि उनका एक बेटा था, उसके बारे में भी उन्होंने जो लिखा उससे उनके बेटे का कोई बहुत, उन, उनके मन में कोई बेटे को लेकर बहुत उपजा पूत कमा, बूढ़ा वंश कबीर का उपजा पूत कमाल, यानी हमारा वंश डूब गया क्योंकि हमारा उपजा पूत कमाल, तो बूढ़ा वंश कबीर का। लेकिन कम से कम उनका एक बेटा था, उनका परिवार तो गृहस्थ तो थोड़े बहुत थे वो, लेकिन ज़्यादा नहीं थे, उनके गृहस्थी का कुछ पता ठीक से चलता नहीं है, जबकि गालिब तो बाकायदा हवेली में रहते थे। कबीर के यहाँ तो महल का जिक्र सिर्फ व्यंग के लिए है। अगर महल अटारी का जिक्र होता भी है तो उसका मजाक बनाने के लिए कि यूँ महल अटारी में रह के तू काल से कैसे बचेगा, वो तो तुझे वैसे ही ग्रसेगा जैसे कुटिया वाले को ग्रसने वाला है। और वो खुद अपनी मढ़ी में आप में डोलूं, अपनी ही मढ़ी में हूं। तो गालिब की तो हवेली थी मल्ले बल्ली मारान में, बड़ी हवेली थी, नौकर चाकर थे, इत्यादि इत्यादि। ये सब कोई तुम ताम झूम बिल्कुल नहीं था कबीर के यहाँ। कबीर ने कभी अपने कवि होने का जिक्र ही नहीं किया है, जहां तक मुझे मालूम। कहीं उन्होंने ये नहीं कहा है कि मैं कवि हूं। और गालिब के यहाँ तो अपने कवि होने का बहुत ज़बरदस्त एहसास है। और ये भी है कि मैं जो कह रहा हूं अगर तुम नहीं समझते तो न सही, गर नहीं अशआर में मानी न सही, भाड़ में जाओ। अगर तुमको नहीं समझ में आता, हमारी कविता में तुमको कोई अर्थ समझ में नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये एक ज़बरदस्त आत्मविश्वास है। लेकिन दोनों में एक दिलचस्प बात यह है कि दोनों संगीत में मौजूद हैं।
कबीर लोक, अभी एक, अभी ये होना चाहिए, शब-, शबनम विरमानी नाम की एक महिला है बंगलोर में, उन्होंने कबीर को लेकर अद्भुत काम किया है। चार फिल्में बनाई हैं और बहुत सारा और सामग्री जमा की है, और वो अच्छी अच्छी खासी किसी, उम, डिज़ाइन इंस्टीट्यूट में काम करती थी, अब वो निर्गुणिया गायिका बन गई हैं। उन पर कबीर ने ऐसा जादू डाला है, लेकिन उन्होंने जो काम किया है वो अद्भुत है। और कभी वो फिल्में दिखानी चाहिए, क्योंकि कबीर की कितनी व्याप्ति है। उनके अनुसार, उनके सर्वेक्षण के अनुसार कबीर के पंथ का जैसा भी अंडबंड, अ, की व्याख्या करके स्पर्धा करते हुए परस्पर रकीब स-, अ, पंथों द्वारा भी पाँच छः करोड़ लोग इस देश में कबीर के अनुयायी हैं। और कबीर को लोक गायन की बड़ी परंपरा है। मालवा में है, बिहार में है, उत्तर प्रदेश में है, राजस्थान में है, कराची तक है, सिंध में है, जहां कबीर के पद आज भी गाए जाते हैं और तब से गाए जा रहे हैं। फिर वो शास्त्रीय संगीत में भी उनका प्रवेश हुआ और हमारे मित्र कुमार गंधर्व ने कबीर को एक बिल्कुल नए, अ, नया मुकाम दे दिया शास्त्रीय संगीत में। तो कबीर की संगीत में ऐसी उपस्थिति है। गालिब के बारे में ये कहा जाता है कि उनके ज़माने में जो सबसे अच्छी गायिकाएं होती थीं, जो ज़्यादातर तवायफ़ें होती थीं, वो सब उनकी गज़लें गाती थीं और उनकी नई गज़ल के लिए बहुत तरसती थी। और गाल-, गालिब की भी गायन में एक सौ, कम से कम सौ साल की तो परंपरा हो ही गई। कबीर का विश्व प्रवेश 1914 में हुआ। विश्व प्रवेश से मतलब यह है कि दुनिया के दूसरे देशों ने कबीर को पहली बार जानना शुरू किया जब रविंद्रनाथ ने हंड्रेड पोएम्स ऑफ कबीर नाम से एक क्षितिमोहन सेन ने जो कबीर के पद जमा किए थे, जिसमें हजारी प्रसाद जी की भी भूमिका थी, उनका उन्होंने अनुवाद किया। अब उस अनुवाद की भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। एक सज्जन है विलान नौ, अ, क्या नाम है उनका, विलान कन्वर्ट, कम, कमवर्त ये सब, वो बेल्जियम में भक्ति साहित्य के विशेषज्ञ हैं और वो हर दो बरस में भक्ति साहित्य पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन करते हैं। उन्होंने कबीर मिलेनियम नाम से एक पुस्तक संपादित की।
अब उसमें उन्होंने क्या किया है कि अगर कोई एक पद पाँच, कम से कम पाँच पांडुलिपियों में मिलता है तो वो फाइव स्टार हुआ, यानी वो सबसे प्रामाणिक है। और फिर इसके हिसाब से कम होता गया तो तो ये जो रविंद्रनाथ के सौ पद हैं, उस मापदंड से उनमें से एक ही पद प्रामाणिक है, बाकी निन्यानवे प्रामाणिक नहीं है। कबीर और तुलसीदास में एक बड़ा फर्क ये है कि तुलसीदास के यहाँ पाठ भेद तो हो सकता है, लेकिन कुल मिलाकर आप शब्द इधर उधर नहीं कर सकते। और ऐसा नहीं कहा जा सकता कि फलाना कविता कोई लिख दे और तुलसीदास का नाम डाल दे तो वो तुलसीदास के नाम से चल जाएगी। ऐसा नहीं हुआ। तुलसीदास बहुत ही मतलब नीचट पंडित कवि हैं। नीचट का अर्थ होता है सख्त, नीच नहीं। ये हमारी बुंदेलखंडी का शब्द है। हाँ, नीचट मतलब सख्त। लेकिन कबीर की एक परंपरा है, जितने पद उन्होंने लिखे सो लिखे या कहे, लेकिन उनके बाद वालों ने भी अपने हिसाब से जोड़े। इस अर्थ में कबीर एक लोकतांत्रिक कवि है, जिसमें आप जोड़ते चलिए। अगर आप उस ढब के भाव को व्यक्त करेंगे तो आपको कबीर कहलाने का हक कम से कम कबीर दास देते हैं। चलो भाई ठीक है। कुमार गंधर्व जो बहुत सारे पद गाते थे, और चूंकि मेरी उनसे निकटता थी तो एक बार मैंने कहा कि कुमार जी, मैंने बीजक में ये सब देखा, इसमें तो कोई है ही नहीं उसमें, ये आपको कहाँ से मिले हैं? बोले बीजक ईजक की छोड़ो, हमारे यहाँ एक शीतलानंद महाराज का पीठ था देवास के बाहर, उन्होंने 1923 में के 38 में कब जब भी एक कबीर भजनावली निकाली थी, निर्गुण भजनावली, तो हमारे निर्गुण भजन उससे आते हैं। तो निर्गुण भजनों की और इसकी भी एक अलग परंपरा थी, उसमें कई में कबीर कहत कबीर सुनो भाई साधो जुड़ गया तो चलिए। अब कबीर की जो क्या कहेंगे उसको, जो फितरत है, जैसे कई बार मैं सोचता था कि कहत कबीर सुनो भाई साधो, ये क्यों कहते हैं?
साधुओं से क्यों बात कर रहे हैं आप? आप तो वैसे ही जुलाहा हैं। और उस ज़माने में उनको कोई बहुत मान्यता तो मिल नहीं गई थी आसानी से। और सब दोनों का मजाक बनाते थे, पंडितों का भी, और पाणे तुम निपुण कसाई, इससे पद शुरू हो रहा है। यानी पाणे हमारे कोई पूर्वज रहे होंगे तो उनकी, उनके बारे में था कि तुम तो निपुण कसाई हो। और मुल्लाओं का मजाक बनाते थे कि चींटी के पग नेवर बाजे सो तेरा साहिब सुनता है, ऊंची चढ़ के बांग लगाए क्या तेरा साहिब बहरा है। अजान के बारे में तो वो लोकप्रिय तो नहीं हो सकते हैं क्योंकि वो दोनों को चुनौती दे रहे हैं, दोनों का मजाक बना रहे हैं। तो वो कहत कबीर सुनो भाई साधु क्यों कह रहे हैं? तो मैंने अपनी दुष्ट बुद्धि से इसका ये अर्थ निकाला कि ये बातें जो वो कह रहे हैं असल में साधुओं को पता होनी चाहिए, और साधुओं को ही ये पता नहीं, इसलिए वो कह रहे हैं कहत कबीर सुनो भाई साधु ये पथ अगम अगाध। ये तो साधु को पता होना चाहिए, लेकिन पता नहीं है। साधुओं का इतना पतन कम से कम बनारस में हो चुका होगा उस समय, मतलब हमारा समय में तो बहुत ही अधः पतन हो गया है, लेकिन उस समय भी इतना पतन तो हो ही गया था कि उनको बार-बार ये याद दिलाने की ज़रूरत थी कि ये जो अगम पथ है, ये जो कथा अपरंपार है, ये तुमको पता नहीं है, मैं बता रहा हूं, हालांकि मैं जुलाहा हूं। तो ये एक, एक तरह की, इसी तरह से उनका है कि ऐसा कोई ना मिले जासे रहिए लाग, सारा जग जलता रहा अपनी अपनी आग। ऐसा कोई नहीं है संसार में जिससे आप जाके मिलें, क्योंकि हर व्यक्ति अपनी आग में जल रहा है। तो मैंने अपने मन में एक सवाल पैदा किया कि ये दो आग वाले लोग हैं, एक आग कबीर की है, धुनी लगी हुई है, चीटा बांट के अपने बनारस में बैठे हुए हैं, एक आग ये है। दूसरी आग गालिब की है जो उनको भस्म किए जा रही है। तो इन दोनों आगों की प्रकृति को देखा जाए। और ये जो कबीर के यहां आग है वो शुरू तो इसी से होती है कि कबीरा खड़ा बाजार में लिवे लुकाठी हाथ, जो घर फूके आप ना चले हमारे साथ। अब अजब शर्त है कि आपके साथ चलें तो हम अपना घर फूकें। अरे हमने कहाँ डाना पाउला या जहाँ इतना अच्छा फ्लैट ले रखा है, आपके साथ फूंक के हम कहाँ चलेंगे? तो ये उस समय ये कहना कि जो भी तुम्हारी पारंपरिक आश्वस्तियाँ हैं, जिन चीज़ों के बारे में तुम बहुत निश्चित हो, जैसे अपने घर के बारे में सबको पता है कि दरवाज़ा कहाँ खुलता है या कहाँ चटकनी ठीक नहीं है या खिड़की आधी खुलती है कि नहीं खुलती, अपने घर के बारे में आपको सबसे अधिक पता होता है। इसलिए कह रहे हैं कि अपना वो घर फूको, तब हमारे साथ चलने का उद्यम कर सकते हो। कबीर के यहाँ हर बार अपना कुछ नष्ट करके ही आगे जाया जा सकता है। अपना आपा नष्ट कीजिए, अपनी जो जायदाद है, जो चाहे भौतिक जायदाद हो चाहे आध्यात्मिक जायदाद हो, सब में कूड़ा करकट भरा होता है। हमारे यहाँ अध्यात्म में भी काफ़ी कूड़ा करकट भरा रहता है। आजकल तो खैर बहुत ही भर गया है, लेकिन और ज़माने में भी कम नहीं रहा है। इस सब को जलाए बिना, छोड़े बिना, तो कबीर आसानी से बात करते करते एक दार्शनिक प्रश्न पूछ देते हैं। अवधू अग्नि जरे के काठ। अवधूत क्या जलता है? लकड़ी जलती है कि आग जलती है? क्योंकि दोनों के लिए क्रिया तो जलती है। हम कहते हैं कि आग जल रही है, और अगर लकड़ी जले तो उसको भी कहते हैं कि हम लकड़ी जल रही है। तो जलता क्या है? अब ये बहुत ही साधारण सा एक, एक जिज्ञासा है, लेकिन इसकी पीछे जो, जो चिंता है वो क्या चिंता? हमारे मित्र कुमार गंधर्व ये कहते थे, मैं मित्र वगैरह ऐसे कह रहा हूँ कि आप पर थोड़ा तो मेरा रौब जमे कि मैं कुछ थोड़े बड़े आदमियों को जानता हूँ, आपको लगे ऐसे ही आया दुम छल्ला खामखा, तो मैं बीच बीच में ऐसे जो बड़े नाम लेता हूँ वो सिर्फ अपना रौब जमाने के लिए लेता हूँ। वो कहते थे कि एक बार असल में यूँ हुआ कि हम लोग कोशिश कर रहे थे कि भारत भवन में कबीर पर एक नाटक तैयार किया जाए, कारंत जी तैयार करें, और हमारा कहना ये था कि हम इसमें कबीर को न लाएं।
जब भी कबीर की उपस्थिति हमको उद्बुद्ध करनी हो तो कुमार जी आकर गा दें कोई पद। अब लेकिन टेढ़ी खीर कुमार जी को कैसे मनाया जाए? तो जब अगली बार वो आए तो जगदीश स्वामीनाथन चित्रकार, बाबा कारंत और मैं पूरा षड्यंत्र बनाकर बैठे अपने हमारे घर रसरंजन इत्यादि करते हुए, और ये हुआ कि कबीर, तो कुमार जी ने कहा कि देखो तुलसीदास, सूर, मीरा सब क्यों में खड़े, कबीर क्यों से बाहर। तो अब पहले इसी उक्ति पर हम लोग लहू लुहाट होने लगे कि क्या बात कही है। फिर उन्होंने कहा कि बाकी सब ठीक है लेकिन कबीर को घुंघरू नहीं। अब वो एक मराठी किस्म की हिंदी बोलते थे, कबीर को घुंघरू नहीं। इस पर स्वामीनाथन इतने मुग्ध हुए कि हमारी सारी शाम कबीर को घुंघरू नहीं पर ही बीत गई और वो मसला ही दरपेश नहीं हुआ कि कैसे कुमार जी को मनाया जाए। और उसके दो तीन कुछ महीने बाद ही मामला ही ख़त्म हो गया। तो कुमार जी ये कहते थे कि निर्गुण वो है, वो दो बातें कहते थे कि आवाज़ में शून्य पैदा होना चाहिए। मैंने अभी कल परसों कभी ये जिक्र किया था कि कबीर के यहाँ ये कहा जाता है कि शून्य शिखर पर दिए ना बार। एक तो शून्य, उसका शिखर, उस पर दिया जलाओ, मतलब ये एक बहुत ही असंभव किस्म का उद्यम होगा। तो कुमार गंधर्व कहते थे कि आवाज में शून्य पैदा होना चाहिए अगर निर्गुण गाना है। और दूसरा ये कि निर्गुण वो है जो चोट तो करे पगर मगर घायल न करे। It should not injure you, it should hurt you but not injure you. तो ये जो एक, एक दुनिया बनती है जिसमें कबीर के यहाँ बार-बार ये बात आती है कि, बल्कि कबीर जैसे लोग बार-बार हमको इसकी ओर ले जाते हैं कि तुम वो सवाल क्यों नहीं पूछ रहे हो जो सवाल अनपूछा है।
हमारी परंपरा में भी बहुत सवाल नहीं पूछे गए हैं। वो क्यों नहीं पूछे गए? अगर हम एक परंपरा के उत्तराधिकारी हैं तो हमको उस परंपरा के बारे में सवाल पूछने का भी अधिकार है। इसलिए कबीर की जो आग है वो आश्वस्तियों को भी जलाती है। वो जो पारंपरिक संबंध दिए गए हैं, पिता, माता, पत्नी इत्यादि, उन संबंधों पर भी प्रश्न चिन्ह उठाती है। और ये जो बहुत सारा कर्मकांड है ब्राह्मणों का प्रतिपादित और उनके द्वारा संचालित, उस पर भी प्रश्न उठाती है। और बार-बार एक ऐसे, ऐसी आस्था के लिए आपको प्रेरित करती है जिस आस्था के रहते आपको मंदिर, पुरोहित या इस तरह के किसी संबंध कारक की ज़रूरत नहीं है। तो कहते हैं कि मैं तो ब-, अ, मैं तो तेरे पास में, मोखों कहाँ ढूंढे तू बंदे, मैं तो सांसों की सांस में, तू मुझे कहाँ ढूंढ रहा है। हम लोगों ने एक बार एक इटालियन के साथ एक फिल्म बनाने की सोची थी, बनी नहीं, खैर बहुत सारी चीज़ें नहीं हुई दुनिया में, तो उनमें से एक ये भी है। तो हम लोगों ने ये कहा था गॉड नेक्स्ट डोर, फिर लगा कि नहीं नेक्स्ट गॉड क्यों, फिर कहा नेक्स्ट डोर, फिर सोचा नेक्स्ट क्यों, डोर, तो इस पर ही रुक गई, वो दरवाज़ा कभी खुला ही नहीं, तो इसलिए कुछ हुआ नहीं। लेकिन भक्ति काव्य ने हिंदी में एक नई जनतांत्रिकता को जन्म दिया। उस जनतांत्रिकता में ये बात निहित थी कि ये जो बीच वाले हैं, जो बिचौलिए, आजकल सब बिचौलिए ही तो बहुत खा रहे हैं, जो कुछ खा रहे हैं, और जो पकड़े जा रहे हैं वो भी बिचौलिए हैं, खा रहे थे लेकिन पकड़े गए। ये बिचौलियों की जरूरत नहीं है, तुम सीधे, यानी उन्होंने अध्यात्म को आपके पड़ोस में लाकर स्थापित कर दिया कि तुमको इधर उधर दुनिया भर में ढूँढने की जरूरत नहीं है, ये तो तुम्हारे बगल में है, तुम में बैठा हुआ है, तुमको कहाँ तुम इसको ढूंढ रहे हो, मंदिर में और पुरोहित के यहाँ और ग्रंथों में और वेद पुराण में इत्यादि इत्यादि।
ये जो आ, उनके यहाँ आग के रूपक का बस बहुत इस्तेमाल है। मैं आपको बहुत ही अकादमिक किस्म का व्याख्यान नहीं देना चाहता हूँ कि कोट वोट करके बताऊँ कि इतनी बार उन्होंने इसका उपयोग किया है वगैरह, लेकिन आग उनके यहाँ जलाती भी है और प्रकाश भी देती है, वो मुक्त भी करती है और मुक्ति के सारे झूठे आश्वासनों को भस्म भी करती है। बार बार कबीर के यहाँ ये, ये कहा जा रहा है, और कबीर के यहाँ आग से मृत्यु का भी संबंध बंध है। जितना जीवन से है उतना मृत्यु से भी है। बड़ा कवि वो होता है जो किसी रूपक का या किसी बिंब का एक अर्थ रूढ़ नहीं करता, उसमें अनेक अर्थों की संभावनाएँ छोड़ देता है। कबीर के यहाँ देखिए, हाड़ जले जो लाकड़ी, केस जले जो घास, सबदन सब तन जलता देख कर भया कबीर उदास। कि सब कुछ जल रहा है। बार बार कबीर के यहाँ जो आग जलती है उसमें जीवन भी भस्म होता है, शरीर भी भस्म होता है, लेकिन उसी से वो विवेक, उसी से वो सम्यक बुद्धि भी जागती है, प्रकाशित होती है, जो इन सब को एक उचित परिप्रेक्ष्य में देख पाती है। हम लोग तो अब आजकल ऐसे जीवन व्यतीत करते हैं कि हम अमर हैं, हमको कुछ नहीं होने वाला है, हमारे पड़ोसी मर जाएँगे, लेकिन हम तो पता नहीं कौन सा अमृत पी के कहाँ से आए हैं, और एक अनंत वर्तमान है जिसमें हम रह रहे हैं। काल की कोई परिकल्पना हमारे जीवन से गायब हो चुकी है। अब कबीर को अगर आप पढ़ेंगे तो कबीर आपको काल की फिर से याद दिलाता है कि ये बहुत फूफा मत करो, बहुत दिन ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, एक दिन जब काल आके पकड़ेगा तो फिर कोई ऐसे कवियों की ज़रूरत पड़ती है ऐसे समय में जब आपको लगता है कि और कवि आपका साथ नहीं देगा।
क्योंकि ये याद दिलाना आधुनिकों को बहुत ज़रूरी है कि भले तुम बहुत आधुनिक हो, भले तुम्हारे पास 2517 चैनल्स हैं और तुम क्या नहीं कर सकते, और महल तो महले हैं, और तुम्हारा यहाँ इस बीच के बगल में बंगला है, और उधर हो सकता है कि यूरोप में भी तुमने अभी कुछ खरीद खराद लिया हो। इस सबसे ये सब अपनी जगह है, लेकिन काल से बच नहीं सकते। और काल से बचने की जो जुगत है वो सिर्फ यही है कि आप इस जीवन में ऐसा कुछ करें जिससे आप अपने बाद भी बचे रहें, अपने भौतिक समापन के बाद भी बचे रहें। अब जो यानी इस समय अगर कबीर जीवित होते तो अनेक कानूनों के अंतर्गत जेल में होते। हिंदुओं को गाली देने के अपराध में हो सकता था कि वो सांप्रदायिक सद्भाव का उल्लंघन कर रहे हैं, मुसलमानों की निंदा करने के लिए हो सकता था कि वो सांप्रदायिक सद्भाव का उल्लंघन कर रहे हैं, इत्यादि इत्यादि। तो अनेक जगह, अनेक जेल में होते, अनेक कानूनों के तहत वो जेल में होते। लेकिन उस समय पंद्रहवीं शताब्दी में बनारस में, जो कि हिंद सनातन धर्म की राजधानी है, एक जुलाहे में ये हिम्मत है कि खुले बाजार में दोनों धर्मों की खिल्ली उड़ाए, उनके पुरोहितों की, उनके कर्मकांड की, उनकी धूर्तता की, उनकी धोखेबाजी की, उनके गलत मुक्ति के आश्वासन देने की। तो मित्रों, मेरे हिसाब से हम कबीर के मुकाबले कम साहसी हैं और कबीर के कबीर के मुकाबले कम आधुनिक हैं। आधुनिकता का ये दंभ कि हम बड़े तीस मार खां हैं क्योंकि हम वो कुछ चल बोले का कुछ इस्तेमाल कर लेते हैं, इससे कुछ नहीं होने वाला। ये सब ठीक है, रहे तो अच्छा ही है, न हो तब भी चलता है। ऐसे करोड़ों लोग होंगे जिनके पास इस तरह के साधन नहीं हैं और फिर भी वो जीवन में रस लेते हैं, फिर भी जीवन उनके लिए अर्थ रखता है। अम, अब अगर गालिब की तरफ चलें तो गालिब के यहाँ तो आग जो है वो इस कदर जल रही है। एक दूसरा ट्रेस, मैं इस समय समय नहीं है तो मैं नहीं कर पाऊंगा। घर का बिंब भारतीय कविता में संभवतः पहली बार भक्त कवियों में आया। प्राकृत में आया होगा शायद, लेकिन संस्कृत में घर की कल्पना इतनी नहीं है जितनी प्राकृत में और बाद में भारतीय भाषाओं में है। और चूंकि कबीर आरंभिक कवि हैं हिंदी के, लगभग आरंभिक हैं, तो इसलिए उनके यहाँ ये जो बिंब है घर का, वो जो घर फूके आपना चले हमारे साथ, वो घर गालिब के यहाँ आते आते खंडहर में बदल गया। उग रहा है दरो दीवार से सब्जा गालिब, हम बयाबा में हैं, घर में बाहर आई है। जब कोई इमारत ढह जाती है तो उसमें घास उगने लगती है दीवारों पर, क्योंकि वो तो खुल जाता है, छप्पर अप्पर नहीं रहता वगैरह। तो उग रहा है दरो दीवार पे सब्जा यानी हरी घास, गालिब हम बयाबा में हैं, घर में बाहर आई है। तो ये जो घर था कबीर का, वो गालिब के यहाँ आते आते ध्वस्त हो चुका है। अब गालिब कहते हैं, पहली दीवान का पहला शेर ही आग पर है। बस हूं, मतलब पहला शेर तो नहीं, गज़ल में ही पहला शेर, गज़ल में पहली गज़ल में ही शेर। बस हूं गालिब असीरी में भी आतश ज़ेर पा, मुए आतश दीद है हल्का मेरी जंजीर का। मैं कैद हूं, मैं बंद हूं, असीरी में हूं, लेकिन फिर भी आग से जल रहा हूं, तप रहा हूं, और मेरे मेरे जो जंजीर है वो भी, उसमें भी आग सुलग रही। अब ये जो चित्र है अपना, ये कोई बहुत सुखद चित्र नहीं है। और गालिब के यहाँ ये अद्भुत बात है कि एक गज़ल शुरू होगी ट्रेजिक नोट पर और ख़त्म होगी अपना मजाक बनाते हुए।
दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसी ज़िंदगी पे कि पत्थर नहीं हूँ मैं। लगातार तेरे घर के दरवाजे पर पड़ा हुआ मैं नहीं हूँ, दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसी ज़िंदगी पे कि पत्थर नहीं हूँ मैं। ऐसी ज़िंदगी पे खाक कि मैं पत्थर नहीं हूँ तेरे दरवाजे का, वरना तू रोज़ निकलती और उस पर चोट लगाते हुए जाती। यारब ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए, लोहे जहाँ पे हरफे मुकर्रर नहीं हूँ मैं। मुझे ये जो दुनिया है, ये ज़माना है, ये जो दीज टाइम्स, ये मुझे क्यों मिटाने पे उतारू हैं? मैं दुनिया के सफ़े पर गलती से लिख दिया गया दूसरा अक्षर नहीं हूँ। अब जरा आप बिंब देखिए कि मैं, क्योंकि दूसरा अक्षर लिखा तो उसको मिटाया जाएगा, क्योंकि वो बेकार का है, अतकारा है, एडिशनल है, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। हरफे जहाँ पे हरफे, लोहे जहाँ पे हरफे मुकर्रर नहीं हूँ मैं। अब यही गज़ल जो इतने ट्रेजिक नोट पर चल रही है, ख़त्म कहाँ हो रही है? गालिब वजीफ़ा खार हो दो शाह को दुआ, वो दिन गए कि कहते थे नौकर नहीं हूँ मैं। इस बीच गालिब को वजीफ़ा मिलने लगा है दरबार से, तो गालिब वजीफ़ा खार हो, वजीफ़ा मिलना, वजीफ़ा लेने वाले हो, इसलिए शाह को दुआ दो। अब वो दिन गए कि कहते थे नौकर नहीं हूँ मैं। तो ये एक, और गालिब में ये बहुत बार हुआ है कि वो बड़ा कवि वो है जो एक रूपक के पारंपरिक अर्थ को बिल्कुल पलट दे। दिवाली के जो चिराग हैं वो बहुत ही हंसी खुशी का त्यौहार होता है दिवाली, और चिराग जो हैं वो दिवाली के चिराग हैं, इसलिए उनको बहुत हंसी खुशी से लोग जलाते हैं। अब गालिब ने जो शेर, मुझे उसका पहला मिसरा याद नहीं, इसलिए सोच रहा हूँ कि देख लूँ। है तमाशा गाहे सोजे ताजा खर यक अज़ब तन, ज्यों चिरागाने दिवाली सफ बसफ जलता हूँ मैं। जैसे दिवाली में चिराग एक कतार के बाद दूसरी कतार में जलते हैं, वैसे मैं जलता हूँ। अब एक हंसी खुशी के बिंब को गालिब ने तकलीफ, यंत्रणा, यातना के बिंब में बदल दिया। ये आसान काम नहीं है। तो गालिब के यहाँ जो आग है, एक ज़माने ने लगाई है, एक प्रेम ने लगाई है, एक अल्लाह ताला ने लगाई है दुनिया भर के आश्वासन देके, और दूसरी इन सब के बीच to retain a sense of humour, to retain a laughing eye. वाहिद शराब पीने दे मस्जिद में बैठकर, या वो जगह बता कि जहां पर खुदा ना हो, क्योंकि अगर हर जगह खुदा है, कुछ ना होता तो कुछ ना था खुदा था, कुछ ना होता तो खुदा होता, डुबोया मुझको होने ने, ना होता मैं तो क्या होता। अपने होने की व्यर्थता, जो कि बाद में आधुनिकता का बड़ा भारी गुण बना, अस्तित्ववाद और क्या-क्या जिसके नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गढ़े गए, वो हमारे यहाँ 19वीं सदी के पूर्वार्ध में हो चुका है। डुबोया मुझको होने ने, न होता मैं तो क्या होता। रहिए अब ऐसी जगह चलकर जहां कोई ना हो। ये शायद गोवा वगैरह में आते तो उनको ये लगता कि यहाँ तो सभी लोग ऐसे रहते हैं, यहाँ कोई ना हो करीब करीब। रहिए अब ऐसी जगह चलकर जहाँ कोई ना हो, और फिर न पड़ोस, पड़िए घर बीमार तो कोई ना हो तीमारदार, और घर मर जाइए तो नौखा कोई ना हो। अगर आप बीमार पड़ें तो आपकी सेवा टहल करने वाला कोई ना हो। और अगर, यानी Isabel for instance, incidentally I must congratulate publicly Isabel Vaza for having won, won the national award for theatre today. We must. तो पढ़िए घर बीमार तो कोई ना हो तीमारदार, वहां कोई इजाबेल नहीं होंगी, और घर मर जाइए तो नौखा कोई ना हो। ऐसी जगह की कल्पना करना यहां दूसरे जो हैं वो एक तरह की कठिनाई है। और आधुनिकता का एक बड़ा द्वंद्व दूसरों को लेकर हुआ है कि हम दूसरों का क्या करें, दूसरे इतने सारे हैं, दूसरे हम पर हावी हैं, दूसरे ये कर रहे हैं, दूसरे वो कर रहे हैं। तो गालिब तो इस पर उतारू हैं कि इस पूरे संदर्भ में आप देखें तो कबीर और गालिब दोनों अपने अपने ढंग से, और उनके ढंगों में कोई समानता नहीं है, सिवाय इसके कि दोनों कवि हैं, सिवाय इसके कि दोनों में प्रश्न पूछने की हिम्मत है, सिवाय इसके कि उनको अपने समय की सच्चाई का सामना करने से कोई रोक नहीं सकता, सिवाय इसके कि वो भाषा को वहाँ ले जाते हैं जहाँ भाषा पहले न गई हो, जो कि कविता का बुनियादी काम है। सिवाय इसके के बावजूद सारे दबावों के वो अपने सच पर जिद कर अटल रहते हैं। यानी अगर मैं अपने किसी पिछड़े भाषण का फिर से हवाला दूँ, जो कविता को सत्याग्रह की तरह इस्तेमाल करते हैं कि ये मेरा सच है, है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम या रब, हमने नक्शे इम्का को एक नक, हमने दस दश्ते इम्का को एक दश्ते पा पाया। अगर तमन्ना यानी एम्बिशन और डिज़ायर का कोई दूसरा क-, पहला कदम तो ये दुनिया है, है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम या रब, ऐ रब यानी हे ईश्वर, दूसरा कदम कहाँ है इस दुनिया का, क्योंकि हमने इस दुनिया को तो अभी तक एक पैर की छाप की तरह देखा है। आप में से कुछ को याद होगा, योग वाशिष्ठ में ये कहा गया है कि ये दुनिया कहानी पूरी कह चुकने के बाद उसकी जो छाप रह जाती है वो ये दुनिया है। ये दुनिया कहानी नहीं है, कहानी पूरी कही जाने के बाद उसकी जो छाप रह जाती है वो ये दुनिया है। गालिब योग वाशिष्ठ से सर्वथा अपरिचित हैं, इसका कोई प्रमाण नहीं है कि उन्होंने योग वाशिष्ठ का नाम ही सुना होगा कभी, लेकिन वो वही बात कह रहे हैं जो योग वाशिष्ठ कह रहा है कि है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम या रब, हमने दश्ते इम्का को एक नक्शे पा पाया। तो ये जो, अ, उन्होंने अपने लिए ये भी कहा था कि मैं, अ, क्या, अ, हम्म, अंदलीबे गुलशने नाफरदा हूँ, मैं एक असंभव बगीचे का की कोयल हूँ, एक बगीचा जो अभी बना ही नहीं, उस बगीचे की, यानी वो असंभव बगीचा जो है उसकी मैं एक अंदलीब हूँ, उसकी कोयल हूँ, उसका एक पक्षी हूँ।
गालिब ने महाकाव्य नहीं लिखा और न कबीर ने महाकाव्य लिखा। दोनों ने छिटपुट कविताएँ ही लिखी। गालिब ने गज़ल लिखी और कबीर ने पद और और क-, लेकिन दोनों की कल्पना महाकाव्यात्मक है। उन्होंने वो किया जो एक ज़माने में मसलन रिल्के ने जर्मन कविता में किया। छोटी कविताएँ लिखी, लेकिन उन कविता में जो, उस कविता में जो कल्पना है वो महाकाव्यात्मक है। और ये जो कबीर के यहाँ काल की जो छाया है वो ये है कि खलक चबैना काल का, ये खलक यानी ये दुनिया जो है असल में तो काल का चबैना है, कुछ मुंह में कुछ गोद। ये चबैना है जो काल खा रहा है। हम सब काल के चबैने हैं और थोड़ा सा चबैना गोद में रखा हुआ है और कुछ अभी मुंह में है, यानी काल कुछ को खा रहा है, कुछ को खा चुका और कुछ को जल्दी ही खाएगा, वो उसकी गोद में रखा हुआ है। खलक चबैना काल का, कुछ मुंह में कुछ गोद। ये काल की हमारे यहाँ, अ, जब ऐसी चीज़ें आ जाएं जिन चीज़ों के बारे में हमारी सामाजिक स्मृति शिथिल पड़ जाए, तब कवि का एक ज़रूरी काम ये है कि आपको याद दिलाए। कविता स्मृति का परिसर है, वो जाति स्मृति का भी परिसर है और कवि की व्यक्तिगत स्मृति का भी परिसर है। कबीर और गालिब दोनों ये याद दिलाते हैं बार-बार कि हम, गालिब का तो मिसरा ही है, आदमी को भी मयस्सर नहीं इंसान होना, बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मयस्सर नहीं इंसान होना, आदमी को भी आसान नहीं है इंसान हो पाना। अब आदमी और इंसान में यहाँ जो फर्क किया जा रहा है, it is not even for a man, it is not possible to be human. It is not easy, not possible, of course it is possible, but it is not easy to be human. ये वो सबक हैं कविता के जो आपको अपनी कुंद जहनी, अपनी छोटे से पिंजड़े में घूमने के सुख से मुक्त करती है। आपको अव्वल तो ये बताती है कि जिसको आप सुख और अपना आसपास समझे हुए हैं, वो दरअसल एक पिंजड़ा है, दरअसल एक कैद खाना है, जिसको आपको तोड़ सकना चाहिए, जिससे बाहर आपको मुक्त होकर आ सकना चाहिए। और दूसरा ये कि जब तक आप ये पहचानेंगे नहीं कि आप कैद में हैं, कबीर के यहाँ भी आदमी कैद में है, धर्मांध, धर्मांधता की कैद, अनुष्ठानों की कैद, रिचुअल्स की कैद, मुल्ला पंडित, मस्जिद मंदिर की कैद, ये सब कैद हैं। और दूसरी तरफ ये पहचान अगर नहीं होगी तो आप इस कैद से कभी मुक्त नहीं होंगे। जो अपने पिंजरे को नहीं पहचानता, उस पक्षी को ये उम्मीद नहीं कर सकना चाहिए कि वो कभी उससे मुक्त होगा, क्योंकि वो तो पिंजरे को ही नहीं पहचानता। गालिब के यहाँ, कबीर के यहाँ तो फिर भी आस्था संभव थी। गालिब भारतीय कविता में नाउम्मीदी के सबसे बड़े कवि। गालिब के बराबर नाउम्मीदी का कवि न उनसे पहले हुआ न उनसे बाद हुआ। दैर नहीं, हरम नहीं, दर नहीं, आस्था नहीं, न घर है, न दरवाज़ा है, न मंदिर यानी पूजा घर है, ये कुछ नहीं है। बैठे हैं रह गुजर पे हम, गैर हमें उठाए क्यों। गालिब खस्ता के बगैर कौन से काम बंद हैं, रोइए जार जार क्या, कीजिए हाय हाय क्यों। अपने बारे में ये कह सकना, गालिब बहुत अहंकारी व्यक्ति थे। गालिब को ये पूरा विश्वास था कि वो महाकवि है, और ठीक विश्वास था। आखिर ससरा महाकवि होके हम पर छाया हुआ है तो ठीक ही रहा होगा उसका मानना ये। लेकिन दूसरी तरफ अपना मजाक बनाने की भी क्षमता थी, जिसमें ये कहना कि गालिब खस्ता के बगैर कौन से काम बंद है, रोइए जार जार क्या, कीजिए हाय हाय क्यों। दिल ही तो है न संगो खिश्त, दर्द से भर ना आए क्यों, रोएँगे हम हजार बार, कोई हमें रुलाए क्यों। ये दिल है, कोई ईंट पत्थर नहीं है जो दर्द से, तो दिल ही है न संगो खिश्त, दर्द से भर आए क्यों, रोएँगे हम हजार बार, कोई हमें रुलाए क्यों। शुरू हो रहा है रोने से और फिर अंत हो रहा है अपना मजाक बनाने से।
बड़ा आदमी ही ऐसा कर सकता है। छुट भैये अपना मजाक नहीं बना सकते, वो खुद ही मजाक होते हैं, उनका मजाक बनाना क्या, उन, उनका उनका तो ये जो महाप्राण होते हैं वही अपने पर हंस सकते हैं। ये जो सीखे हैं, ये जो आग की लपटें हैं, इनसे आप झुलसते हैं, पीछे हटते हैं, फिर आपको लगता है, एक मैंने कल शायद इसका जिक्र किया था या कब किया था, नज़ीर अकबराबादी की एक कविता है जो हबीब तनवीर इस्तेमाल करते थे आगरा बाज़ार के अंतिम दृश्य में। कविता का शीर्षक है आदमी नामा। तो उसमें यह आता है कि जो मस्जिद में चुराता है जूतियां, सो वो भी आदमी, और जो उसको ताड़ता है कि ये साला दूसरे की जूती ले जा रहा है, सो वो भी आदमी। कविता का मित्रों एक बुनियादी काम आपको बार बार ये याद दिलाना है कि हम जैसे भी हों, जहां भी हों, चिकने चुपड़े हों, रंगीन हों, काले हों, गोरे हों, सावले हों, नाटे हों, लंबे हों, धनवान हों, गरीब हों, साधनहीन हों, साधन संपन्न हों, सीढ़ी के ऊपर बैठे हों, सीढ़ी के नीचे बैठे हों, बुनियादी चीज़ ये है कि हम सब आदमी हैं और आदमी होना मुश्किल होता जाता है। कविता सिर्फ ये याद दिलाती है कि मुश्किल ज़रूर है लेकिन असंभव नहीं है। कबीर और गालिब आप दोनों को पढ़ें तो ये आपका एहसास बना रहेगा, एक तरह से अपनी नाउम्मीदी के बावजूद, अपनी घोर नाउम्मीदी और अनास्था के बावजूद, जानते हम भी हैं जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल के बहलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा है, ये सब भी गालिब ने कहा है। उसको बिल्कुल रत्ती भर भरोसा नहीं है कि ससरी कोई बहिश्त है और ये सब है, आ, उसको पता है कि ये सब मामला गड़बड़ है, ये खुदा जाने होगा कि नहीं होगा वगैरह वगैरह। लेकिन इस सब के बावजूद वो इस आस्था को फिर से आप में स्थापित करता है कि आप मनुष्य हो सकते हैं, गंभीर से गंभीर संकट में, कठिन से कठिन परिस्थिति में, और हमसे ज्यादा विषम परिस्थितियों में ऐसे कवि थे जो मानवीय हो सके। तो हम क्यों नहीं हो सकते? कवि हुए बिना भी हो सकते हैं, कविता पढ़े बिना भी हो सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कविता पढ़ें, पढ़ें तो अच्छा है, ना पढ़ें तो आपको दुनिया में कितने लोग हैं जो कविता पढ़ते हैं, उनका जीवन बहुत अच्छा गुजरता है, हाँ, उनको कोई दिक्कत विक्कत नहीं होती। लेकिन ससुरे जो पढ़ते हैं दुर्भाग्य से, और उनमें से कुछ छात्र वात्र हैं जिनको बेचारों को मजबूरी है पढ़ना, क्योंकि उन्होंने पाठ्यक्रम, और मजबूरी है हमको सुनना क्योंकि अब पाठ्यक्रम का हिस्सा है। लेकिन कविता के बिना भी काम चल सकता है। लेकिन कविता का एक काम ये ज़रूर है कि वो आपको मनुष्य होने की अथक संभावना के प्रति आश्वस्त करती चले कि कठिन से कठिन समय में, अंधेरे से अंधेरे वक्त में भी आदमी बन सकना संभव है। धन्यवाद।
ये कबीर के आग की बात कही है आपने, गम और विरह की बात कही है और गालिब के भी गम और विरह की बात की है, तो इन दोनों में ये गम और विरह लौकिक है या अलौकिक है? किसमें अलौकिक ज़्यादा है और किसमें लौकिक ज़्यादा है? इस पे थोड़ा प्रकाश डालें।
अव्वल तो मैंने विरह शब्द का इस्तेमाल ही नहीं किया, लेकिन बहरहाल अगर आपको लगा हो तो किया होगा शायद। मुझे लगता है कि ये दोनों कवि लौकिक और अलौकिक के बीच जो हमने फांक बना रखी है उसको पाटते हैं। कबीर के यहाँ जितने यानी बृहत्तर सच्चाई जो है उससे तदात्म होने की जो मनुष्य की स्वाभाविक आकांक्षा है वो दोनों के यहाँ है। उसके कई रूप हैं, प्रेम है, विरह है, वगैरह वगैरह। कबीर के यहाँ लगेगा कि वो अधिक अलौकिक की बात कर रहे हैं, लेकिन जब भी अलौकिक की बात करते हैं तो लौकिक रूपकों का ही इस्तेमाल करते हैं। रमैया की दुल्हन लूटा बाजार, माया महाठगिनी हम जानी, ये सब सगुण संसार के साधारण जीवन के बिंब हैं, जिनका वो लौकिक संसार के बिंब हैं, जिनका इस्तेमाल वो अलौकिक की ओर संभवतः लक्ष्य करने के लिए या इंगित करने के लिए करते हैं। गालिब के यहाँ दोनों से खेल है। अर्श की मंजर एक बुलंदी पर और हम बना सकते, अर्श के उधर होता काश के मकान अपना। हम एक नया मंजर, एक नया दृश्य बना सकते थे अगर हमारा मकान आकाश के उस तरफ होता।
अब मकान एक लौकिक है, आकाश भी एक लौकिक अवधारणा है, लेकिन चाह क्या रहे हैं आप कि आपका मकान उस तरफ हो आकाश के। तो एक अलौकिक बात पैदा हो रही है, लेकिन सहारा लौकिक। देखिए, कविता तो कविता अध्यात्म नहीं है, और खुदा का फजल है कि नहीं है, मतलब उसकी मेहरबानी है कि नहीं है, क्योंकि अध्यात्म की अलग जगह है और हर चीज़ में अध्यात्म नहीं खोजना चाहिए। अगर अध्यात्म का सीधा सादा अर्थ ये हो, जो कि मैं लगाता हूं, एक कि हम एक बड़ी सच्चाई का हिस्सा हैं, दो कि इस सच्चाई में हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कभी-कभी हमको लग सकता है कि हम जब रो रहे हैं तो दूर के किसी तारे की आंख में भी आंसू आता है। तीसरा ये कि हम एक दूसरे के लिए जिम्मेदार हैं। चौथा ये कि हम दूसरों के बिना नहीं हो सकते। वो दूसरे सिर्फ दूसरे मनुष्य ही नहीं हैं, दूसरे प्राणी, वनस्पति, पर्यावरण, सूर्य, पृथ्वी, नक्षत्र इत्यादि इत्यादि। अगर इसे आप अध्यात्म माने जैसा कि मैं मानता हूं तो ठीक है, इसके लिए कोई ईश्वर की ज़रूरत नहीं, इसके लिए किसी धर्म की ज़रूरत नहीं, इसके लिए किसी कर्मकांड की ज़रूरत नहीं। और इस अर्थ में साहित्य और कलाएं भी अपने आप में अध्यात्म का ही एक की विधाएं हैं, क्योंकि वो भी आपको यही सब बताती हैं। तो कविता को, जैसे निर्गुण कविता, निर्गुण तो निर्गुण कविता तो भाषा तो सगुण है, भाषा की सगुणता से मुक्ति नहीं है। सगुणता तो आखिर निर्गुण का भी जब विचार होता है, निर्गुण की भी जब अभिव्यक्ति होती है तो होती अभिव्यक्ति तो सगुण। कबीर के यहाँ भी जितने रूपक हैं, जो, जो भी निर्गुण का बखान है, वो सब सगुण रूपकों के माध्यम से। क्योंकि कविता, देखिए, कविता संसार के अनुराग से पैदा होती है। जो ससरा संसार से अनुराग नहीं करता उसको कविता नहीं लिखना चाहिए, ना कविता पढ़ना चाहिए। और दुनिया में बहुत अच्छे काम है करने को, सिलाई की दुकान कर लीजिए, और कोई पंक्चर सुधारने का कुछ कर लीजिए, और नहीं तो कोई बाँट बाँट। लेकिन कविता अगर साहित्य जो है वो साहित्य संसार के अनुराग से ही पैदा होता है, और जिसको संसार से अनुराग गहरा करना हो वही साहित्य पढ़े। जिसको न करना हो, किसी को मुक्ति चाहिए और किसी को भवसागर पार करना है, तो साहित्य इसकी आपकी मदद नहीं करेगा। ये साहित्य का काम नहीं है आपको भवसागर पार कराना। वैसे भी भवसागर आप पार नहीं कर पाएंगे, मैं आश्वस्त हूँ, लेकिन अगर कर ही लें तो मेरी शुभकामनाएं। लेकिन ये काम साहित्य नहीं कर सकता। ये साहित्य से उम्मीद करना, हमारे हमारे एक कवि हैं बड़े, गजानन माधव मुक्तिबोध, उन्होंने कहा था कि साहित्य से बहुत अधिक की उम्मीद करना मूर्खता है। तो ऐसी मूर्खता हमको नहीं करनी चाहिए। अब साहित्य हर काम नहीं कर सकता, साहित्य वही कर सकता है जो उसके बस में है। उसके बस में क्रांति करना नहीं है, लेकिन परिवर्तन की आकांक्षा पैदा करना उसके बस में है। उस जी
माने जाते हैं। क्या गालिब ने ऐसा कुछ कार्य किया है?
क्या चीज?
कबीर समाज सुधारक माने जाते हैं तो गालिब
क्या गालिब ने ऐसा कार्य किया है?
गालिब ने भी समाज सुधार कार्य किए।
गालिब भी समाज सुधारक हैं।
अव्वल तो कबीर भी समाज सुधारक माने जाते हैं, किया उन्होंने कितना समाज सुधार मैं नहीं जानता। हाँ, मतलब बहुत सारे काम लोग करते हैं वो, लेकिन गालिब ने ऐसे समाज सुधार का ना तो दावा किया और ना कोई समाज सुधार किया। कबीर ने भी कोई दावा नहीं किया है, जहाँ तक मैं जानता हूँ। उनके कहने से बहुत सारी चीज़ों पर समाज ने पुनर्विचार करना शुरू किया होगा, ये सही है, लेकिन उसका कोई दावा कबीर ने नहीं किया है। और कवियों का समाज सुधारक होना आवश्यक नहीं है। हो जाए तो अच्छा है, न हो तब भी अच्छा है।
आप अध्यात्म की बात करते हैं तो कबीर में जो है क्या दर्शन नहीं पाया जाता है?
जी।
ब्रह्म के बारे में उन्होंने विचार नहीं किया है, जीव के बारे में विचार नहीं किया है, इस भौतिक जगत के बारे में विचार नहीं किया है। गालिब के यहाँ भी वही चीज़ मिलती है, उन्होंने भी जो है ब्रह्म को एकेश्वर मान लिया है और संसार को क्षणभंगुर माना है। तो अध्यात्म तो वो दोनों में पाया जाता है।
मैंने कब कहा कि नहीं पाया जाता? नहीं तो मैंने तो नहीं कहा ऐसा। हाँ हाँ जी। आखिरी प्रश्न पूछिए, आपको भी मुक्ति मिले, मुझे भी मुक्ति मिले।
प्रश्न।
जब जब पूछना
सर आज के कवियों में कबीर और गालिब जितना महत्व उनके जैसा महत्व पाया जाता है। सब।
आज के कवियों के
अव्वल तो आज के कवियों को इतनी सदियाँ मिली नहीं, है ना। आज के कवि बेचारे आज के कवि हैं और इनको तो दो, दो दो सदी, तीन तीन सदी, चार चार सदी मिली हुई हैं। तो जब हमको मौका मिलेगा तो आज से चार सौ बरस बाद कोई पूछे तो कि हम बचे कि नहीं बचे, बहुत करके तो नहीं बचेंगे, लेकिन क्या मालूम कुछ बच भी जाएं। तो इसलिए ये तो कहना बड़ा मुश्किल है कि
कबीर और गालिब जैसे कविताएं आज के आज का कोई कवि लिखता है तो उसका समाज पर क्या प्रभाव पड़ेगा या समाज उसको क्या कहेगा?
देखिए, अव्वल तो अगर आज कोई कबीर गालिब होना चाहे तो वो उन जैसी कविताएं लिख के नहीं हो सकता, क्योंकि दुनिया बदल चुकी है, सजाई बदल चुकी है, शैलियाँ और मुहावरे बदल चुके हैं, भाषा बदल चुकी है। इसलिए अगर कोई आज कबीर और गालिब की नकल में कविता लिखेगा तो ख़राब लिखेगा, उसका कोई मतलब नहीं।
सर मेरा मतलब था कि कबीर जैसी विद्रोही भावना और गालिब जैसी मतलब प्रेम की और शायरी जो उसकी
ऐसी ऐसे बहुत सारे तत्व बहुत सारी कविता में मिल जाएंगे।
नहीं, जो कबीर की जो आवाज़ रही है जैसे बेधड़क बोलना, अगर वैसे कोई कवि लिखता है।
जो हाँ। देखिए, मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ बेधड़क बोलने का। हाँ, तीन चार उदाहरण देता हूँ। अज्ञेय ने लोकतंत्र की स्थापना के बहुत थोड़े वर्षों बाद ही लोकतंत्र की विडंबनाओं की कविता लिखी। मुक्तिबोध ने सन बासठ तिरसठ में अंधेरे में नाम की जैसी कविता लिखी। उस समय न तो आपातकाल लगा था, न आपातकाल की कोई संभावना थी। जवाहरलाल का तेजोमय सूर्य थोड़ा अस्ताचलगामी अलबत्ता हो रहा था, लेकिन ऐसी कोई परिस्थिति नहीं थी समाज में। लेकिन बड़ा कवि वो है जो देख लेता है कि क्या हो रहा है, वो अंधेरे में भी देख लेता है, यही तो उसकी सिफत है। तो मुक्तिबोध ने इतनी एक कविता लिखी जो अगर आप उसको आपातकाल के दौरान पढ़ते या पढ़ा हम लोगों ने तो लगा कि इस आदमी को कैसे पता था कि ये सब होने वाला है। उसमें अब जब मैं उस पर कल बात करूंगा संभवतः, तब बात करेंगे विस्तार से। उसमें यह है कि शिल्पगण, शिल्पीगण और कविजन निर्वाक सब चुप, उनको लगता है ये मात्र अफवाह।
ये आपातकाल में हुआ, जो कि उस कविता के लिखे जाने के बारह बरस बाद लगा, बारह तेरह बरस बाद। तो ये एक दूसरा है। तीसरा रघुवीर सहाय की कविता है, जिस कविता में ये जो लोकतंत्र ने जो विकृतियाँ पैदा की थी, आत्महत्या के विरुद्ध और एक स्वाधीन व्यक्ति और रामदास की हत्या होगी इत्यादि जो कविताएँ हैं, उनमें भी वो बेधड़क, बल्कि देखिए ये बेधड़कपन और ये निर्भयता फिर साहित्य के परिसर में अनिवार्य रूप से शामिल हो गए। इसलिए अब उस ज़माने में ये अलग होना था, अब ये अलग होना नहीं है, क्योंकि ये तो आप अपने समय की जटिल सच्चाई का सामना कविता में, भाषा में कर ही नहीं सकते अगर आप बेधड़क और निर्भय न हो, अगर आप जो हो रहा है उसके बारे में सीधे सीधे या परोक्ष भाव से कुछ कहना न चाहें।
लेकिन सर ये प्रबुद्ध पाठक तक ही रह गई। असल में अज्ञेय, रघुवीर सहाय या मुक्तिबोध जो हैं वो जो है विश्वविद्यालयों में और एक तरह से प्रबुद्ध पाठक तक, आम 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 जनता तक नहीं नहीं बड़ा मतलब बहुत विवाद नहीं, हमारा कहने का तात्पर्य मतलब ये है कि मुक्तिबोध, अज्ञेय और रघुवीर सहाय ये आम जनता तक इनकी कविताएँ, इनके विचार नहीं पहुँच पाए और विशेषकर प्रबुद्ध वर्ग तक ही सीमित रह गए।
हम्म। हाँ?
जिस प्रकार से वो बच्चा कह रहा था कि कबीर की की रचनाएँ या बाबा तुलसीदास की रचनाएँ आम जनता तक पहुँची, थोड़ा सा उसमें वैचारिकता को लेकर के, भाव को लेकर के इस प्रकार के बहुत सारे प्रश्न जो हैं आ रहे हैं।
देखिए, इसमें एक बड़ी भारी ज़िम्मेदारी तो साहित्य के अध्यापन की है। स्कूल से लेकर विश्वविद्यालय तक कम से कम हिंदी साहित्य का अध्यापन बहुत ख़राब है। अपवाद छोड़ दें, अपवाद छोड़ दें, वो अपवाद यहाँ मुझे दिखाई नहीं दे रहे हैं इंसिडेंटली, पर बहरहाल उनको छोड़ दें। हमने साहित्य की समझ बढ़ाने का कोई काम नहीं किया, बल्कि हमने साहित्य की समझ को संकीर्ण बनाने का काम किया है। ये काम विश्वविद्यालयों का, हिंदी विभागों का, अखबारों का, मीडिया। अगर आप हिंदी मीडिया कभी देखें तो उससे आपको पता चलेगा कि हिंदी समाज की हर चीज़ में दिलचस्पी है। गोभी का अचार कैसे डालें, प्रदोष व्रत के दिन क्या करें, फलाना क्या करें। एक हिंदी समाज की जो रत्ती भर दिलचस्पी नहीं है वो उसके साहित्य और कलाओं में है।
तो ये सब काम किसको करना थे? ये उनको, उन संस्थाओं को करना थे जिनकी ये ज़िम्मेदारी थी, उन्होंने नहीं किया। और इसके, इसका एक परिणाम ये भी हुआ कि चूँकि हमने ये प्रयोग मध्य प्रदेश में किया था, जिस कविता को कठिन, दुर्बोध, आधुनिक इत्यादि इत्यादि माना जाता है, जिसको जनरुचि जिसमें नहीं होती है, उसको, उसके आयोजन हमने मध्य प्रदेश में सौ किए। और ढाई ढाई सौ, तीन तीन सौ, चार चार सौ लोग चार चार घंटे ऐसी कविता सुनते थे। तो अगर ये प्रयोग किए जाते और व्यापक रूप से होते तो ये सब हो सकता था। इसका एक दुष्प्रभाव ये हुआ कि कवियों की दुनिया भी सिकुड़ती गई। भाई हमको जब आपसे कोई प्रतिक्रिया ही नहीं मिल रही है तो आप भाड़ में जाए, हम अपना काम करेंगे, आप अपना काम नहीं कर रहे हैं सो ना करें। तो ये एक दुष्चक्र बन गया। हिंदी में सबसे अधिक बना, दूसरी भाषाओं में ऐसा नहीं बना। मैं आपको उदाहरण देता हूं। असम में, अच्छा आजकल हम धवल केशी लोग हैं तो हम उद्घाटन करने ही बुलाए जाते हैं, यहाँ उद्घाटन वहाँ उद्घाटन। तो हम उद्घाटन करने बुलाए गए असम साहित्य सभा के वार्षिक अधिवेशन का। हमने अपनी ज़िंदगी में इतना बड़ा पंडाल नहीं देखा था। हालांकि हम तो ज़िला मजिस्ट्रेट वगैरह रह चुके थे, तो हमको पंडाल अंडाल बनवाने का कुछ अनुभव था। प्रधानमंत्री आ रहे हैं, कुछ राष्ट्रपति इत्यादि आ रहे हैं। तो नवकांत बरुआ जो असमिया के कवि थे, उन्होंने मुझसे, मैंने उनसे पूछा, बगल में बैठे थे हमारे, उन्हीं की वजह से मैं आया, गया था वहाँ। तो उन्होंने कहा ये एक लाख लोगों के लिए पंडाल बना था, लेकिन ढाई लाख लोग आ गए। तो मैंने, अच्छा फिर बीच में ऐसा एक क्या था, एक, एक, एक रास्ता जैसा था, उसमें युवा माताएं अपने छोटे-छोटे बच्चों को लेकर आती थी और मंच पर बैठे लोगों को पहचानवाती थी। तो मैंने फिर नवकांत बरुआ से पूछा कि ये क्या हो रहा है? उन्होंने कहा कि असम में ये मान्यता है कि अगर किसी बच्चे ने कम से कम एक बार असम साहित्य सभा के किसी अधिवेशन में भाग नहीं लिया तो उसका संस्कार पूरा नहीं हुआ। मैं परभणी नाम की एक जगह है, खुदा जाने कहाँ है, अब तो मैं भूल भी गया, हाँ, उसमें मराठी साहित्य सम्मेलन का अधिवेशन था। हम फिर उद्घाटन करने बुलाए गए। उसमें नारायण सुर्वे अध्यक्ष होने जा रहे थे और एक कोई और थे, अब मैं भूल गया उनका नाम, राम शास्त्री है जो भी, वो निवृत्तमान अध्यक्ष थे।
अब हम पहुँचे ट्रेन से, ट्रेन थोड़ी लेट हो गई, तो वो कलेक्टर जो बेचारा हमको लेने आया था उसने कहा सर जल्दी चलिए क्योंकि ग्रंथ दिंडी निकल गई। अब मैंने, मुझे पता नहीं था कि ग्रंथ दिंडी क्या होती है। मैं सोचा इससे पूछूँगा तो मेरी निरक्षरता प्रकट होगी, तो चुप ही रहो। मैं जल्दी जल्दी तैयार होकर तो मुझे अपनी गाड़ी में ले गया। एक खुली जीप थी जिसमें नारायण सुर्वे और, और उसमें मुझे ऐसे उचका के खड़ा कर दिया। ढाई किलोमीटर का रास्ता हमने दो ढाई घंटे में पूरा किया और हर एक मिनट में हम रोके जाते थे कि कामगार यूनियन, वनिता मंडल, medical representative association, bar association, फलाना फलाना, इस वो आरती उतारते थे। अच्छा क्षमा करें मराठी लोग, मिठाई ठाई यहाँ अच्छी नहीं बनती है, लेकिन वो मिठाई खिलाते थे और इतनी मिठाई खराब, लेकिन वो मुंह में डालते थे तो अब सौजन्यवश हम क्या करें, और हम सबके पैर पड़ते थे। अरे हमारे लिए तो ब्राह्मणों को वैसे ही ससुरों को पैर पड़ाने की आदत होती है, तो इसलिए हमें तो कोई इतनी दिक्कत नहीं हुई। लेकिन हम जब पहुँचे जहाँ हमको रुकना था, तो नारायण सुर्वे लगातार रो रहे थे। नारायण सुर्वे एक दलित कवि थे, बड़े कवि थे, लेकिन दलित थे, जिनको जीवन भर अपने माता-पिता का ही पता नहीं चला कि कहाँ उनका जन्म किसी गली अली में हुआ था और कोई पता ही नहीं था कि उनका माँ कौन, उनके पिता कौन। उनके लिए ये पैर छुआना इतने हजार लोगों का उनके बहुत ही हृदय द्रावक अनुभव था। शाम को जब अधिवेशन हुआ तो उसमें तीस या पैंतीस हजार लोग थे और मुझसे नारायण सुर्वे ने कहा कि आपको कम से कम पैंतालीस मिनट का व्याख्यान देना। अब मैंने कहा सब अधमरे हो जाएंगे, तैंतीस छत्तीस हजार लोग, हम तो बकबक करने के आदी हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा नहीं नहीं पैंतालीस मिनट से कम तो हो ही नहीं सकता। उसके बाद एक कॉमन किचन था जिसमें हम खाना, और चूंकि हम उद्घाटक थे और वो नए अध्यक्ष बने थे, तो हम बाकी सब लोग तो खुद जाकर अपना खाना हमको दिया गया। अब मुझे प्यास लगी तो जो दो लोग हमारी देखभाल कर रहे थे उनसे हमने कहा कि भाई पानी कहाँ है? बोले डॉक्टर खिरवड़कर पानी लाइए। तो जब वो डॉक्टर खिरवड़कर पानी लाने चले गए तो मैंने उनसे पूछा कि ये डॉक्टर खिरवड़कर कौन है? उन्होंने कहा कि साहब ये प्रोफेसर ऑफ मेडि रेडियोलॉजी हैं, यहाँ परभणी में जो मेडिकल कॉलेज है। तो हमने कहा वो यहाँ कैसे आए? बोले साहब ये हमारी भाषा का सबसे बड़ा सम्मेलन है, मैं सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट हूँ, मैं दिल्ली में रहता हूँ, लेकिन हर वर्ष जहाँ ये सम्मेलन होता है हम वहाँ जाते हैं।
तीसरा, हमारे एक मलयालम कवि मित्र थे कटमनिट्ट रामकृष्णन। उनका फ़ोन आया कि देखो अशोक, हमारे गांव ने, उनका गांव का नाम ही था कटमनिट्ट, तो उस गांव ने आधा एकड़ ज़मीन एक मूर्तिकार को दी है कि वो उनकी कविताओं से प्रेरित मूर्तियों का पार्क बनाए, तो इसका शिलान्यास होना है, तो तुमको आना है। तो खैर हम पहुंचे, तो हमारे सामने एक और गाड़ी जा रही थी, वहाँ पहुंचे, मूसलाधार वर्षा हो रही थी और केरल में हर गांव के पास उसकी जनसंख्या कितनी है ये लिखा होता है। तो हमने पढ़ा कि भाई 312 इसकी जनसंख्या है कटमनिट्ट की। वहाँ 3000 से ज़्यादा लोग छाता लिए हुए खड़े थे और हमारे सामने जो कार चल रही थी उसमें ई एम एस नंबूदरीपाद थे, जो 80 बरस से ज़्यादा उम्र के थे। खैर उन्होंने भूमि पूजन वगैरह किया। उसके बाद जो जनसभा हुई, नंबूदरीपाद को कटमनिट्ट रामकृष्णन की कविताएं जुबानी याद थी और छंदबद्ध कविताएं नहीं थी, जुबानी याद थी। वो एक एम ए बेबी करके राज्यसभा के मेंबर थे उन दिनों, वो बाद में वो फिर केरल के शिक्षा मंत्री इत्यादि भी बने, उनको भी याद थी। और यहाँ तक कि कांग्रेस का मंत्री था, उस समय कांग्रेस की सरकार थी, उनको भी याद थी। मैं बैठा बैठा सोच रहा था कि उत्तर भारत में एक राजनेता ऐसा नहीं है जिस पर साहित्य के पढ़े लिखे होने का आरोप लगाया जा सके। एक नहीं, एक नहीं है। किसी को पता ही नहीं है कि हमारे हिंदी साहित्य इस समय हिंदी समाज का सबसे बड़ा प्रतिपक्ष है। वहां कोई राजनीतिक प्रतिपक्ष नहीं बचा, सब एक, एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। लेकिन हिंदी समाज का असल, असली प्रतिपक्ष हिंदी साहित्य है। इसी में उसकी गरिमा है और इसी में उसका प्रतिरोध है। अब उसको व्यापक जनता नहीं समझती है, सो न समझे। तो क्या है,
सर एक बस जानकारी है मेरी थोड़ी सी जो आपको मैं देना चाहती हूँ, क्योंकि ये बाकीबाब चेयर हैं और बाकीबाब चेयर में बाकीबाब का नाम न आए तो मुझे थोड़ा लग रहा है कि बाकी बाकीबाब के बारे में बता दूँ थोड़ा।
हाँ। जी जी।
बाकीबाब ने एक कविता लिखी है सर, निळे निळे सवणे एक। निळे निळे सवणे एक सकाळच्या गो पारा, भांगराची घुंगरा बांधून आयले म्हज्या दारा। मतलब वो कह रहे हैं कि सुबह के समय एक जो पंछी है वो मेरे द्वार पर पायल बांध कर आया है जो सोने के हैं। अगर आप कबीर कबीर का एक पद देखते हैं जिसमें वो कहते हैं कि लाली मेरे लाल की जित देखो तित लाल, लाली देखन मैं गई मैं भी हो गई लाल। यही भाव, यही पूरा का पूरा भाव इस कविता में है। और वो आगे कहते हैं, मतलब बाकीबाब बोरकर, कि दृष्टाव्यान भेटले हांव म्हज्या राजकुंवरा। मतलब मैं दृष्टावे से उस राजकुंवर से मैं मिल गई और मैं भी एक तरह से नीली हो गई, गाढ़ इतनी नीली हो गई कि उनका रूप अलग और मेरा रूप नहीं रहा। जो पूरा का पूरा कबीर का भाव वहाँ पर हमें दिखाई देता है। बस इतना ही कहना था सर, धन्यवाद।
ऐसा है, कवियों के दो तरह के पुनर्जीवन होते हैं। एक तो जीवन होता है जो उनकी कविता का जीवन होता है, जो फिर भी पढ़ी जाती है, फिर भी उस पर टिप्पणी की जाती है, उसका अध्ययन किया जाता है। दूसरा होता है कि वो दूसरे कवियों में बोलता है, वो खुद अपनी आवाज़ में ही नहीं बोलता, वो दूसरे कवियों में भी बोलता है, उनको भी बीच-बीच में कभी आप्लावित करता है, कभी उनको आक्रांत करता है। ये भी एक तरह का पुनर्जीवन है कवि का। और बड़ा कवि तो वही है जो अपनी आवाज़ में भी तो बोले, लेकिन उसकी आवाज़ में कभी-कभी दूसरे भी बोले। अच्छा,
यहाँ पर मैं धन्यवाद देने के लिए आया हूँ।
बहुत।
आदरणीय श्री Ashok Bajpeyi जी एवं सभागार में उपस्थित सभी मान्यवर तथा मेरे सभी सहपाठियों को मेरा प्रणाम। मैं यहाँ पर बाकीबाब बोरकर चेयर की तरफ से श्री Ashok Bajpeyi जी को धन्यवाद देता हूँ। श्री Ashok Bajpeyi जी तेईस तारीख से हमारे साथ है यहाँ पे, हमें अपना, हमारे साथ है, हमें अपना कीमती समय दे रहे हैं और उसी के साथ अपना मूल्यवान साहित्य ज्ञान हमें दे रहे हैं। सर ने आज हिंदी के दो सर्वश्रेष्ठ कवि कबीर और गालिब के बारे में हमें हमें बताया है और इनके बारे में बता के उन्होंने हमारा और भी ज्ञानार्जन किया है। इसके लिए सर मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ और आप सब लोग इतनी दूर से यहाँ पे उपस्थित रहे और अपना कीमती समय यहाँ पे बिताया, इसलिए मैं आप सबका भी धन्यवाद अदा करता हूँ। धन्यवाद।
चलो।